Hey guys, welcome to last hope. मेरा नाम है नवीन शुक्ला और इस Video में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ ब्रैकियोपोड के बारे में। बट बिफोर we start मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें and press the bell icon. Let's start. Brachiopod. Brachiopod जो कि खुद में एक फाइलम है, फाइलम ब्रैकियोपोड। किंगडम इसकी एनिमेलिया है और ग्रुप इनवर्टिब्रेट। इसकी इंट्रोडक्शन देखें तो ये दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना हुआ है, ब्रैकियो और पोड, जिसका मीनिंग होता है आर्म एंड फुट। मीन्स एक ऐसा जानवर जो जिसका आर्म उसके पैर का भी काम करता हो, उसे हम क्या कहेंगे, ब्रैकियोपोड कहेंगे। ये एक बॉटम ड्वेलिंग एनिमल है, सिसाइल बॉटम ड्वेलिंग एनिमल है। सिसाइल का मीनिंग होता है कि एक ऐसा जानवर जो कि बेंथोनिक है और समुद्र के बॉटम में ड्वेल करते रहता है, इधर उधर मूवमेंट करता है, जम समुद्र के सतह को पकड़ के इधर उधर जो भी मूवमेंट करेगा उस टाइप के एनिमल को हम सिसाइल एनिमल कहते हैं। इसकी एक्मे पीरियड जो है कैम्ब्रियन है। एक्मे पीरियड मीन्स एक ऐसा पीरियड जिसमें कि इसकी फुल फ्लेज ग्रोथ हुई हो, इसमें इनकी मैक्सिमम ग्रोथ हुई थी कैम्ब्रियन पीरियड में। नेक्स्ट है morphology. Morphology equilateral and inequivalve. Equilateral समझाने के लिए आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल समझ में आता होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल जिसमें कि सभी एंगल 60 डिग्री होती है, मगर मीन्स कि अगर हम उसको अगर सेंटर से अगर कट करेंगे तो वन हाफ क्या होगा, दूसरे हाफ का क्या होगा, मिरर इमेज होगा। सिमिलर इस केस में भी देखिए, इस फिगर को क्या करेंगे, अगर हम इसको बीच से काटेंगे तो ये वन हाफ सेकेंड हाफ का मिरर इमेज होगा। Means this is a equilateral type of this, uh, this is a equilateral triangle type of animals. Next है इनइक्विवाल्व। इनइक्विवाल्व मीन्स इसके दोनों वाल्व क्या है, इक्वल नहीं है, इनइक्वल है। ये देखिए एक वाल्व ये है और दूसरा वाल्व ये है, एक वाल्व छोटा है दूसरा वाल्व बड़ा है, that is why it is inequivalve. अब जो लार्जर वाल्व है उसमें एक पेडिकल होता है, इसीलिए लार्जर वाल्व को हम पेडिकल वाल्व कहते हैं। देख सकते हैं आप फिगर में कि एक लार्जर वाल्व है, लार्जर वाल्व में एक होल है जिसको हम पेडिकल कहते हैं और उसी वाल्व को हम पेडिकल वाल्व कहते हैं। पेडिकल वाल्व को वेंट्रल वाल्व भी कहा जाता है और छोटा वाला जो वाल्व है उसको हम डोर्सल वाल्व कहते हैं या ब्रैकियल वाल्व कहते हैं। साइज़ की बात करूँ तो साइज़ 20 मिलीमीटर टू 70 मिलीमीटर है। कुछ ब्रैकियोपोड्स जैसे प्रोडक्टस हैं उनकी लेंथ 240 मिलीमीटर टू 370 मिलीमीटर तक भी जाती है। Behind umbo there is a pore called pedicle opening. अभी बताया था कि अम्बो के पीछे, ये अम्बो मीन्स होता है बीक, चोंच, इस जानवर का ये चोंच होता है और उसमें देखिएगा आप अम्बो में एक छोटा सा होल होता है जिसको हम क्या कहते हैं, पेडिकल ओपनिंग कहते हैं।
टीथ की बात करूँ तो टीथ हमेशा लार्जर वाल्व में होता है और सॉकेट हमेशा स्मॉलेस्ट वाल्व में होता है। In articulate cardinal line is formed by teeth and socket called hinge line. Articulate में क्या होता है कि कार्डिनल लाइन फॉर्म करता है टीथ और सॉकेट हिंज लाइन की मदद से, जिसको हिंज लाइन हम कहते हैं। The two type of valve is commonly open and closed by two types of muscle called adductor muscle and deductor muscle. Adductor muscle एक ऐसा मसल जिसकी मदद से ये ऐड होता है, जुड़ता है, मीन्स क्लोज होता है, और डिडक्टर मसल ऐसा मसल जिसकी मदद से ये खुलता है। दो वाल्व होते हैं, दोनों वाल्व क्या होता है, ओपन और क्लोज होते रहता है। तो ओपन जिस मसल की मदद से होगा उसको हम क्या कहेंगे, डिडक्टर कहेंगे, और जिस मदद, जिस मसल की मदद से ये क्लोज होगा उसको हम क्या कहेंगे, अडक्टर मसल कहेंगे। होप आपको समझ में आ रहा होगा। One another type of muscle is there, कौन, पेडिकल मसल। पेडिकल मसल को हम एडजस्टर मसल भी कहते हैं। ये पेडिकल से निकला हुआ एक मसल होता है जिसकी मदद से ये ग्राउंड में इधर उधर मूवमेंट करता है, ग्राउंड से अटैच होता है उसी मसल की मदद से और अपने आप को मूव करता है खाना कलेक्ट करने के लिए। In articulate both the valve are joint together with the help of cardinal line और हिंज लाइन। आर्टिकुलेट में क्या होता है कि कार्डिनल लाइन या हिंज लाइन की मदद से दोनों वाल्व जुड़े हुए होते हैं, वाइल इन इनआर्टिकुलेटा ये मसल की मदद से जुड़े हुए। ऑर्नामेंटेशन, ऑर्नामेंटेशन मीन्स सजावट। सजावट की बात करूँ तो there are number of thicker and thinner lines. Radiating line होती है, कॉन्सेंट्रिक होती है, रेक्टिकुलेट होती है, प्लीका, सल्कस एक्सेट्रा। सबकी डिस्कशन हम वन बाय वन करेंगे। तो रेडिएटिंग लाइन, रेडिएटिंग लाइन किसको कहते हैं? जब देखिए ये ब्लू डॉट्स है, वहाँ से अगर लाइन रेडिएट करेगा डिफरेंट डायरेक्शन में तो हम इसको कहेंगे रेडिएटिंग लाइन। इस टाइप का ओरिएंटेशन डेवलप करता है सेल के ऊपर, इसको बोलते हैं रेडिएटिंग लाइन। जब एक सेंटर रहता है और उससे वेरियस सर्कल्स डेवलप करती है सेल के ऊपर तो इसको बोलते हैं कॉन्सेंट्रिक लाइन। और अगर ये दोनों टाइप के फिगर डेवलप करते हैं अगर सिंगल सेल के ऊपर तो हम बोलते हैं इसको रेक्टिकुलेट लाइन से। देखिए इस फिगर में दोनों डेवलप किया हुआ है। नेक्स्ट है शेप ऑफ द ब्रैकियोपोड। तो शेप है जनरली तीन टाइप का। सेल की कॉन्फ़िगरेशन तीन टाइप्स की हम डिस्कस करते हैं, जैसे कि बाई कॉन्वेक्स, प्लेनो कॉन्वेक्स और कॉन्केवो कॉन्वेक्स है। बाई कॉन्वेक्स ऐसा जिस कॉन्वेक्स में दो कॉन्वेक्स बने, दो कॉन्वेक्स, होप आपको कॉन्वेक्स समझ में आ रहा हो, कॉन्केव और कॉन्वेक्स आपको पता हो। नेक्स्ट है बाई कॉन्वेक्स। बाई कॉन्वेक्स में दो, बाई मीन्स होता है दो और कॉन्वेक्स मीन्स कॉन्वेक्स, ठीक। प्लेनो कॉन्वेक्स में एक कॉन्वेक्स होता है, दूसरा प्लेन होता है। कॉन्केवो कॉन्वेक्स में एक कॉन्केव होता है, दूसरा कॉन्वेक्स होता है।
Dimension of the cell, dimension की बात करूँ तो मैंने पहले भी बात की थी कि डायमेंशन इसकी टू मिलीमीटर यहाँ लिख दिया हुआ है, ट्वेंटी मिलीमीटर होगा। ट्वेंटी मिलीमीटर से सत्तर मिलीमीटर तक ब्रैकियोपोड की साइज होती है, बट कुछ कुछ केसों में जाइंट ब्रैकियोपोड के केस में जैसे कि प्रोडक्टस, उसमें two forty to three seventy millimetre होती है। अब कार्डिनल लाइन की बात करूँ, कार्डिनल लाइन मीन्स जो हिंज हिंज के ऊपर में डेवलप करता है ना, जो डेंटेशन पैटर्न, उससे जो लाइन डेवलप करता है उसको हम क्या कहते हैं, कार्डिनल लाइन कहते हैं। तो कार्डिनल लाइन भी बहुत सारा टाइप का होता है, जैसे स्पीरिफाइड, मेगाथेराइड, ट्रेबरेटुलाइट। क्या होगा, हिंज लाइन जब स्ट्रेट होगा तो हम क्या बोलेंगे, स्पीरिफाइड बोलेंगे। और हिंज लाइन क्या होगा, उसमें मोर देन लेंथ, लेंथ से ज़्यादा होगा हिंज लाइन। स्पीरिफर के केस में आप देखेंगे कि हिंज लाइन बड़ा होता है और उसकी लेंथ क्या होती है, छोटी होती है। मेगाथायराइड के केस में क्या होता है, hinge line is long and straight, hinge line लंबा होता है और स्ट्रेट होता है, and the length is slightly more than the width, length इसमें ज़्यादा होता है विड्थ से। और ट्रेबरेटुलाइट के केस में होता है स्मॉल हिंज, हिंज छोटा होता है और स्लाइटली कर्व, थोड़ा सा मुड़ा हुआ रहेगा, एंड लेंथ is more, और इसमें लेंथ ज़्यादा होता है। खूब आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट है layering of the cell. Layering की बात करूँ तो किसी भी सेल में तीन लेयरिंग होती है, आउटर लेयर, मिडिल लेयर और इनर लेयर। आउटर लेयर को बोलते हैं पेरियोस्ट्रेकम, मिडिल लेयर को ऑस्ट्रेकम और इनर लेयर को हाइपोस्ट्रेकम कहते हैं। आर्टिकुलेटा इनआर्टिकुलेटा, आर्टिकुलेटा के केस में आर्टिकुलेटा किसको कहते हैं, तो जिसमें टीथ प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं, आर्टिकुलेटा कहते हैं, और जिसमें टीथ प्रेजेंट नहीं होता है उसको इनआर्टिकुलेटा कहते हैं। तो आर्टिकुलेटा के केस में जो सेल की लेयरिंग होती है तो उसमें आउटर सेल होता है काइटिनो फॉस्फेट, काइटिन और प्लस फॉस्फेट से बना हुआ होता है, जबकि मिडिल लेयर और इनर लेयर है कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई होती है। इन आर्टिकुलेटा के केस में देखेंगे तो थोड़ा सा अंतर होता है कि आउटर लेयर तो काइटिनोफॉस्फेट से ही बना हुआ है, बट जो मिडिल लेयर है और इनर लेयर है उसके बीच में between the calcium carbonate, middle layer और इनर लेयर कैल्शियम कार्बोनेट से जो बनी हुई है उसके बीच में भी काइटिन फॉस्फेट की एक thin laminated laminated layers present होती है। अब पेडिकल ओपनिंग की बात करूँ तो पेडिकल क्या होता है, एक छिद्र होता है, कहाँ होता है, अम्बो में होता है, ठीक। तो पेडिकल ओपनिंग भी दो तीन टाइप की होती है, तो यहाँ हम टू टाइप की पेडिकल ओपनिंग की बात करेंगे, डेल्थीरियम और फोरामेन। डेल्थीरियम किसको कहते हैं, जब ट्रायंगुलर शेप होती है, किसकी पेडिकल ओपनिंग जब ट्रायंगुलर इन शेप होती है तो उसको हम कहते हैं डेल्थीरियम। और जब पेडिकल ओपनिंग गोल होती है, सर्कुलर होती है, तो उसको हम क्या कहेंगे, फोरामेन कहेंगे। देखिए इस फिगर में आप क्लियरली देख पाइएगा, इस फिगर में जो फोरामेन है यहाँ दिया हुआ है, फोरामेन यहाँ क्या है, सर्कुलर है, पेडिकल ओपनिंग यहाँ सर्कुलर है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, यहाँ भी सर्कुलर है, इसको हम क्या कहेंगे, बोलेंगे इसको फोरामेन। जबकि ये अगर ट्रायंगुलर होती है तो क्या बोलते हैं इसको, डेल्थीरियम कहते हैं।
Note, when delthyrium is covered by two plates, अगर डेल्थीरियम के ऊपर दो प्लेट का कवर होता है तो उसको डेल्टीडियम कहते हैं। But deltidium is covered with single plate, जब डेल्टीथेरियम सिंगल प्लेट से कवर्ड होता है तो उसको हम बोलते हैं pseudo deltidium. Commissure and its type, commissure क्या होता है, तो दो पेडिकल है और दोनों पेडिकल सॉरी दो, दो वाल्व है और दोनों वाल्व जुड़ा हुआ होता है जिस लाइन से, जो टेढ़ा लाइन होगा वो उस लाइन से जुड़ा हुआ होता है, उसी लाइन को कॉम्यूश्योर लाइन कहते हैं, सिंपल लेमन टर्म में समझिए तो। A point or line of union or junction especially between the two anatomical part is called commissure line. यहाँ इसकी डेफिनेशन है, आप इसको याद कर सकते हैं, एग्जामिनेशन में आती है। तो ये देखिए जंक्शन है between the two different valve, दो एनाटॉमिकल पार्ट के बीच में जो जंक्शन है उसको हम क्या कहेंगे, कॉम्यूश्योर लाइन बोलेंगे। उसकी भी वेरियस टाइप होती है, रेक्टी रेक्टी मार्जिनेट, सल्केट और भी वेरियस है। तो हम टाइप्स देख रहे हैं, three types of commissure line यहाँ देखने वाले हैं। रेक्टी मार्जिनेट पहला है, जब कॉम्यूश्योर लाइन स्ट्रेट होती है, कॉम्यूश्योर लाइन स्ट्रेट रहेगी तो रेक्टी मार्जिनेट कहते हैं। नेक्स्ट है सल्केट। सल्केट के केस में क्या होता है कि कॉम्यूश्योर लाइन क्या होता है, सिंक लाइन, बीच में सिंक करता है, सिंक मतलब बेसिन बनता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, sulcate type of commissure line कहते हैं। और अगर वही ये एंटीक्लाइन बन जाता है, एंटीक्लाइन मीन्स पहाड़ टाइप का अगर बन जाता है तो क्या बोलते हैं उसको, यूनिप्लिकेट बोलते हैं। अब टाइप्स ऑफ यूनिप्लिकेट, यूनिप्लिकेट भी दो टाइप की होती है, एक तो होती है सल्सीप्लिकेट और दूसरा होता है पारासिलिकेट। सल्सीप्लिकेट कुछ इस टाइप का फिगर होता है जिसमें क्या होता है, प्लिकेट, प्लिकेट में क्या होगा, एंटीक्लाइन होता है, एंटीक्लाइन ऐसे, बट सल्सी बीच में सल्सी हो जाता है, सल्सी मीन्स बीच में बेसिन बन जाता है, बीच में सिंक बन जाता है, तो बीच में सिंक बन जाता है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, सल्सी प्लिकेट हो गया। पारा प्लिकेट मतलब प्लिकेट तो है मगर थोड़ा सा है, आधा है, आधा है, इसलिए इसको इसका नाम क्या है, पारा प्लिकेट है। अब सल्केट भी दो टाइप का होता है, एक इंट्राप्लिकेट होता है, एक पाराप्लिकेट होता है। इंट्राप्लिकेट के केस में क्या होता है, पहला तो हम जानते हैं सल्केट, सल्केट के केस में, सल्केट के केस में क्या होता है, बेसिन बनता है, मगर इंट्राप्लिकेट बीच में, इंट्रा मीन्स होता है सेंटर में, सेंटर में प्लिकेट फॉर्म होता है, ऐसा सल्केट को हम क्या बोलते हैं, इंट्राप्लिकेट कहते हैं। और पारासल्केट, पारासल्केट में यहाँ सल सल्केट, यहाँ सल्केट मीन्स बेसिन बनेगा, और पूरा अगर बेसिन नहीं बन पा रहा है इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, पारासल्केट कहेंगे। Coming to the geological history, geological history की बात करो ब्रैकियोपोड की, तो greatest importance in Paleozoic era, Paleozoic era में ब्रैकियोपोड की ग्रेटेस्ट इंपॉर्टेंस थी और अभी भी है। These exclu-, these are exclusively marine animal, these are exclusively marine means ये सिर्फ और सिर्फ मरीन में ही मिले, और अगर कहीं ब्रैकियोपोड के फॉसिल मिलते हैं तो इसका मतलब ये है कि एट that times There was a marine environment. There is no record of brachiopod before Cambrian. Cambrian से पहले की कोई भी रिकॉर्ड नहीं है ब्रैकियोपोड की। In present not many forms are left, approximately 70 genera. कोई भी फॉर्म नहीं बची हुई है जिसकी 70 जेनरा ऑलमोस्ट हैं, और उसमें बहुत ज़्यादा फॉर्म, कोई भी फॉर्म नहीं है जिसका अप्रॉक्सीमेटली 70 जेनरा है। Over 2500 fossil genera were known, of which the largest were found in the Cambrian. जो ब्रैकियोपोड है उसके 2500 से ऊपर फॉसिल जेनरा हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा कब मिले हैं? सबसे ज़्यादा मिले हैं आपको कैम्ब्रियन पीरियड में। Most of the remain of brachiopods however are found in the lower Permian age. अधिकतर ब्रैकियोपोड के जो रिमेन हैं वो लोअर पर्मियन एज से मिले हैं, which are mostly belongs to inarticulate, जो कि अधिकतर इनआर्टिकुलेट थे। इनआर्टिकुलेट मीन्स उनका टीथ डेंटेशन पैटर्न नहीं थे उनके अंदर में। Example Lingula, Obolella etcetera. During Ordovician, Ordovician time में जो मिले हैं the brachiopods become more numerous and articulates were important है। वहीं ऑर्डोविशियन के टाइम में आप देखेंगे तो आर्टिकुलेट्स इंपॉर्टेंट थे, मीन्स उनकी टीथ इंपॉर्टेंट थी, ठीक, टीथ वाले जो जानवर थे वो इंपॉर्टेंट थे ब्रैकियोपोड के। इसकी एक्मे पीरियड जो है numerous and articulate, the brachiopod reach its acme of their development during Ordovician, Silurian and Devonian period. यहाँ कैम्ब्रियन का तो जिक्र नहीं किया है, बट कैम्ब्रियन पीरियड में इनकी एक्मे पीरियड थी, और ये भी है ऑर्डोविशियन सिलूरियन में भी इनकी काफ़ी डेवलपमेंट थी। There were 19 super families developed during the Silurian period. Silurian period में सुपर फैमिलीज जो डेवलप की थी 19 थी, of which 13 could survive up to the end of the Paleozoic era. Paleozoic era के अंत अंत तक केवल 13 सुपर फैमिलीज बची। Toward the end of the Paleozoic era most of the super families were extinct. और प्लेयोजोइक एरा के अंत अंत तक अधिकतर सुपर फैमिलीज एक्सटिंक्ट कर गई थी, और जिसमें कि only 9 could continue up to the Triassic, और सिर्फ उसमें से 9 ट्रायसिक तक सर्वाइव की। और अभी तो आप देख रहे हैं बहुत ही कम हो गई है। आशा करता हूँ कि इस Video में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for listening, stay tuned, thank you.